नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel PARINAM ACADEMY में। साथियों, इससे पहले हमने नाउन की क्लास, प्रोनाउन की क्लास और एडजेक्टिव क्लास कंप्लीट कर ली है। आज हमारा जो चौथा पार्ट्स ऑफ स्पीच है वो वर्ब है, यानी कि क्रिया। उसके बारे में हम समझते हैं वर्ब क्या होता है। ठीक है, तो अपनी क्लास की हम शुरुआत करते हैं वर्ब की डेफिनेशन से। ठीक है, जैसे बचपन से हमें पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, वर्ब होता क्या है। ठीक, a word which shows action or state of being are called verb। ठीक है, मैंने क्या लिखा, a word which shows action or state of being are called verb। यहां पर दो चीजें ध्यान देने वाली है, एक्शन और स्टेट ऑफ बीइंग। ठीक है, एक्शन मतलब कोई कार्य करना और स्टेट ऑफ बीइंग का मतलब होता है कोई अवस्था। ठीक है, किसी अवस्था में होना। ठीक है, ये दोनों हमारा वर्ब की कैटेगरी में आता है। अब कुछ एग्जाम्पल हम देखते हैं। एग्जाम्पल जैसे मैं लिखूं, ठीक है, एग्जाम्पल जैसे गो हमारा हो गया, ठीक है, प्ले हो गया, ठीक, सिंग हो गया, फाइट हो गया, ठीक, और हमारा is, am, are, is, am, are, उसके बाद वॉज हो गया, वर हो गया, हैज हो गया और हैव हो गया। ये कुछ हमारी वर्ब की फॉर्म्स हैं। ठीक है, go, play, sing, fight, is, am, are, was, were, has, have. ठीक है, तो मुख्यतः हम लोग देखते होंगे कि हम इनको वर्ब मानते हैं, गो को, प्ले को, सिंग, यानी गो मतलब जाना, प्ले मतलब खेलना, यानी कि हमने कोई कार्य किया, गो मतलब जाना, हमने कोई कार्य किया, हम जा रहे जाने कार्य कर रहे हैं, प्ले मतलब खेलना, हम खेलने का कार्य कर रहे हैं, सिंग मतलब गाना, हमने गाने का काम किया, फाइट मतलब लड़ना, हमने लड़ने का काम किया। तो यहाँ हमने देखा कोई काम हो रहा है, लेकिन यहाँ दूसरा नीचे लिखा हुआ है is, am, are, was, were, has या हैव। ठीक है, तो ये हमारा अवस्था को दर्शाता है, स्टेट ऑफ बीइंग को दर्शाता है। ठीक है, जैसे is, is मतलब होता है है, ठीक, इज मतलब हमारा होता है है। अब एक बात आप याद हमेशा रखिए कि कोई भी सेंटेंस English में, दुनिया का कोई भी सेंटेंस विदाउट वर्ब नहीं होगा, ठीक है। उस सेंटेंस में वर्ब होगा ही होगा, चाहे वो हमारी ये मेन वर्ब हो, चाहे हमारी ये हेल्पिंग वर्ब हो। क्या मैंने बोला साथियों? ऐसी वर्ब हमारी ये क्या है, ये मेन वर्ब में आती हैं, और ये हमारी जो क्या है, ये हमारी हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है। अभी इसको हम विस्तार से समझेंगे क्या होती हैं। मैंने कहा कि हमारे, अ, English में ऐसा कोई भी सेंटेंस नहीं है, आप अपने चाहो तो उठा के कोई भी देख लीजिए, जिसमें हमारा मेन वर्ब या फिर एक्शन वाला वर्ब, जिसको हम एक्शन वर्ब भी बोलते हैं, और ये हमारा हेल्पिंग वर्ब ये ना हो, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल मैं आपको अगर दूं, अ, जैसे हमारा क्या था, ये सब्जेक्ट था, ठीक है, ये हमारा वर्ब है, ठीक, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। इसको मैंने एक गाड़ी में तब्दील कर दिया, ठीक है, ये हमारी गाड़ी है, ये हमारा यहाँ पर इसका इंजन है, ठीक है। अब हमारे सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, इससे पहले हम पढ़ चुके हैं, नाउन, प्रोनाउन और एडजेक्टिव पढ़ चुके हैं हम, ठीक है। तो सब्जेक्ट हमारा और ऑब्जेक्ट है, लेकिन जब हमारे स-, उसमें सेंटेंस में हमारा जब इंजन ही नहीं रहेगा, यानी कि इस गाड़ी में जब इंजन ही नहीं रहेगा तो गाड़ी कैसे चलेगी, हमें धक्का मार चलाना पड़ेगा, कब तक चलाएंगे। तो वर्ब का होना सेंटेंस में बहुत जरूरी है, ठीक है। अब वर्ब मैंने बताया ही कि यहाँ पर हमारा इस तरह का वर्ब भी हो सकता है जो एक्शन को दर्शाता है, और हमारा ये वाला वर्ब भी हो सकता है जो हमारा स्टेट ऑफ बीइंग यानी कि अवस्था को भी दर्शाता है। जैसे मैं एग्जांपल यहाँ पर लिखूं ये वाला समझाने के लिए, जैसे ही इज इन दिल्ली, ठीक है, ही इज इन दिल्ली। अब यहां पर तो कहीं वर्ब नहीं आ रहा, आपको दिख रहा हो इसमें से कोई वर्ब नहीं आ रहा है, लेकिन हमारे ये जो इज आ रहा है ये, ये हमारा क्या कर रहा है, अवस्था को दर्शा रहा है। ही इज इन दिल्ली यानी कि वो दिल्ली में है। ही हमारा क्यों प्रयोग हुआ पता ही आपको, नाउन की जगह प्रोनाउन तो हमारा ही हो गया। इज जो है उसकी अवस्था को दर्शा रहा है, किसकी, उसकी अवस्था को। वो कहाँ है, दिल्ली में है, यानी कि वो दिल्ली में है, यानी कि वो व्यक्ति दिल्ली में है, उसकी अवस्था क्या प्रकट हो रही है, वो दिल्ली में है, यानी कि हमारे यहाँ पर क्या है, ये भी हमारा वर्ब कहलाएगा, ये अवस्था को प्रकट कर रहा है, ठीक है साथियों। अब जैसे मैंने कहा अभी बताया कुछ देर पहले कि सब्जेक्ट होना चाहिए सेंटेंस में, वर्ब होना चाहिए, उसके बाद ऑब्जेक्ट। अगर हमारा सेंटेंस में वर्ब ही नहीं रहेगा तो हमारा काम सेंटेंस में नहीं चलेगा, हमारा सेंटेंस क्या होगा, वो अधूरा रहेगा, ठीक है। यानी कि हमारा ये जो काम है ये इंजन का काम करता है। अब इंजन भी कई तरह के होते हैं, आपको पता ही है, कुछ गाड़ियों में बड़ा इंजन होता है, कुछ गाड़ियों में छोटा इंजन होता है, ठीक है।
तो बड़ा इंजन और छोटा इंजन, जैसे एग्जांपल है, जैसे छोटी सी बाइक होती है, स्कूटी होती है, बाइक होती है, या फिर कोई दो पहिया वाहन कोई भी होता है, उसमें छोटा इंजन लगा होता है क्योंकि हमें उस-, उतना उसका काम नहीं होता है, हमारा उससे काम चल जाता है। लेकिन कोई फोर व्हीलर अगर गाड़ी है, ठीक है, फोर व्हीलर गाड़ी में भी कई तरह इंजन होते हैं। फिर एयर-, एरोप्लेन होती है, उसमें कई सारे इंजन होते हैं, मल्टीपल इंजन होते हैं। तो वैसे ही किसी किसी सेंटेंस में जैसे अगर हम इसको कहें हमारे मेन वर्ब को, तो ये हमारा क्या है, ये बड़ा इंजन है, ठीक है, ये बड़ा इंजन है हमारा गाड़ी का, ये बड़ा इंजन है। जैसे इंजन 1.5 TDI होता है, तो हमारा एग्जांपल लेते हैं, ये हमारा 3 लीटर TDI engine है, बड़ा इंजन है, ठीक है। और जो हमारे ये is, am, are, was, were, has, have, ये क्या है हमारे, ये हमारे छोटे इंजन है, यानी कि हेल्प करते हैं, इनका नाम ही क्या है, हेल्पिंग वर्ब, ठीक। और ये क्या है, हमारी मेन वर्ब है। और मैं तीसरा बताया कि एरोप्लेन में जो हमारी एयरलाइंस होती है, एरोप्लेन में उसमें बड़े इंजन होते हैं, कई इंजन होते हैं, बड़े बड़े कई इंजन होते हैं, या फिर छोटे बड़े इंजन मिक्स करके लगे होते हैं। तो वैसे ही कुछ सेंटेंस ऐसे होते हैं जिसमें हमारा हेल्पिंग वर्ब भी होता है और हमारा मेन वर्ब भी होता है, ठीक है। क्या कहा मैंने कि कुछ सेंटेंस ऐसे होते हैं जिसमें हमारी हेल्पिंग वर्ब भी होती है और मेन वर्ब भी होती है। जैसे मैं एग्जांपल यहाँ लिख रहा हूँ कुछ, अ, जैसे मैंने लिखा श्वेता इज प्लेइंग, ठीक है, श्वेता वेंट, ठीक है, Shweta is playing, Shweta went. तीन एग्जांपल मैंने यहां पर लिखे, Shweta is playing, Shweta went, Shweta wants to play football, ठीक है, तीन एग्जांपल मैंने यहां पर लिखे। अब हमें यहां देखना है कि हमारे इसमें डबल वर्ब है, वांट, वांट मतलब चाहना, ये भी हमारा क्रिया है, और प्ले फुटबॉल, ये भी हमारा क्या है, खेलना भी क्या है हमारा, ये भी क्रिया है। तो ये हमारा जो ये दोनों मेन वर्ब आ गया है, अभी इसकी चर्चा हम आगे करेंगे किसी सेंटेंस में कैसे मेन वर्ब यूज करते हैं, इसको हम भी यहाँ छोड़ते हैं। ऊपर के दो एग्जाम्पल अगर हम देखें तो हमारा यहाँ है श्वेता इज प्लेइंग, ठीक है, तो श्वेता क्या है, श्वेता खेल रही है, तो इज हमारा क्या है, उसकी अवस्था दर्शा रहा है। प्लेइंग क्या है, ये भी हमारा खेलना है, और इज हमारा क्या है, ये भी हमारा वर्ब है। तो हमारा जो प्ले है या प्लेइंग जो हमारा, अ, वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगी हुई है, ये हमारा क्या है, हमारा मेन वर्ब है, और उसके साथ में क्या प्रयोग हुआ है, हेल्पिंग वर्ब है, यानी कि यहाँ पर बड़ा इंजन और छोटा इंजन दोनों यूज हुआ है, ठीक है।
दूसरा वाला एग्जाम्पल क्या है, श्वेता वेंट, यानी कि श्वेता गई। इसमें हमारा कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं लगा है, केवल हमारा क्या है, मेन वर्ब। वेंट मतलब गो का हमारा सेकंड फॉर्म है वेंट, तो हमारा यहाँ क्या हो गया, श्वेता गई, ये हमारा सेकंड फॉर्म हो गया। यहाँ पर केवल और केवल मेन वर्ब यूज हुई है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको इतनी बात समझ में आई होगी। अब इसके आगे की बात हम अगली स्लाइड में देखते हैं कि वर्ब की कितने तरह की फॉर्म होती है और कितने तरह के वर्ब होते हैं, ठीक है। अगली स्लाइड में हम देखते हैं। अब हमारा हेल्पिंग वर्ब और एक्शन वर्ब या फिर मेन वर्ब हमने बताया था। हेल्पिंग वर्ब को हमने डिनोट किया था छोटे इंजन से और हमने मेन वर्ब को डिनोट किया था बड़े इंजन से, ठीक है। इसमें हम देखते हैं हमारा हेल्पिंग वर्ब में हमारा ऑक्सिलरी वर्ब, ठीक है, ऑक्सिलरी वर्ब और मॉडल वर्ब। तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारा डू। डू हमारा ऐसा ऑक्सिलरी वर्ब है जो हमारा हेल्पिंग वर्ब में प्रयोग होता है और कहीं-कहीं हमारा मेन वर्ब में प्रयोग होता है। यानी कि डू हमारा ऐसा ऑक्सिलरी वर्ब है, ऐसा वर्ब है जो कहीं-कहीं हेल्पिंग वर्ब भी यूज होता है और कहीं-कहीं हमारा मेन वर्ब में भी यूज होता है, ठीक है। डू का मतलब होता है करना, ठीक है। अगर ये मेन वर्ब में यूज होगा तो करना होगा, और अगर हेल्पिंग वर्ब में हमारा यूज होगा तो ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में यूज होता है, ठीक है। यहाँ मैं लिख दे रहा हूं, ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज होता है, ठीक है। उसके बाद हमारा है बी। बी का मतलब होता है होना। इसमें is, am, are, was, were, ये भी हमारे हमने बताया था अवस्था को दर्शाता है। इज मतलब जैसे है, एम मतलब मैं, आर का मतलब होता है इसे प्लूरल के लिए यूज किया जाता है, वॉज और वर था, और वर जो हमारा वो प्लूरल फॉर्म के लिए। उसके बाद हमारा है हैव। हैव का मतलब होता है पास होना, जैसे कोई चीज हमारे पास है, जैसे I have a marker, I have a car, ठीक है। वैसे हमारा हैज, हैज हमारा सिंगुलर के लिए, हैव हमारा प्लूरल के लिए, और हैड हमारा थर्ड फॉर्म, जो वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है उसमें यूज होता है। उसके बाद हमारा है मॉडल वर्ब, ठीक है। मॉडल वर्ब भी हमारा जो है हेल्पिंग वर्ब में यूज होता है। क्या कहा मैंने, जो हमारा मॉडल वर्ब होता है ये भी हमारा as a helping verb use होता है। बस फर्क कितना है कि जहां पर मॉडल वर्ब होगा, जो सेंटेंस में डिटर्मिनेशन या फिर ऑब्लिगेशन की बात की जाएगी, वहां पर हमारा ये मॉडल वर्ब यूज होंगे, यानी कि कैन, मे, शुड, वुड, ठीक है। जैसे वी शुड हार्ड वर्क या फिर you should hard work, hard work, तुम्हें कड़ी मेहनत करनी चाहिए, यानी कि डिटर्मिनेशन की बात हो रही है, ठीक है। तो हमारे ये था ऑक्सिलरी वर्ब और मॉडल वर्ब। अब हम आते हैं अपने एक्शन वर्ब या फिर मेन वर्ब पे, जो हमारा मेन इंजन है, हमारा बड़ा इंजन है। इसमें हमारा पहला आता है ट्रांजिटिव वर्ब और दूसरा हमारा है इंट्रांजिटिव वर्ब। ट्रांजिटिव वर्ब को हम समझते हैं हमारा सकर्मक क्रिया, यानी कि इसमें हमारा कर्म जो है साथ में होता है, यानी कि ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है। ऐसा वर्ब, ऐसा सेंटेंस जिसमें ऑब्जेक्ट की जरूरत हो, बिना ऑब्जेक्ट के कंप्लीट सेंटेंस ना बने, यानी कि ऐसा सेंटेंस जिसमें ऑब्जेक्ट की जरूरत हो और कंप्लीट सेंस बने, वो हमारा क्या कहलाता है, ट्रांजिटिव वर्ब। जैसे एग्जांपल हम समझते हैं, अगर कुछ लिखें, जैसे।
नेहा लव्स, नेहा लव्स। अब इस पे लिखा है नेहा लव्स, नेहा प्यार करती है। किसे प्यार करती है? अब हमें ऑब्जेक्ट जरूरत है, जरूरत पड़ रही है हमें। हमें हमारे सेंटेंस क्या है वो कंप्लीट सेंस नहीं निकालना है, बस इतना लिखा है नेहा प्यार करती है। अब किसे प्यार करती है? किसी चीज को प्यार करती है, किसी पर्सन को प्यार करती है। तो मैंने लिखा नेहा लव्स आइसक्रीम, ठीक है, यानी नेहा को आइसक्रीम पसंद है या फिर नेहा आइसक्रीम को पसंद करती है, प्यार करती है, ठीक है। अब दूसरा मैंने लिखा दे कॉट, वे पकड़े गए, ठीक है, वे पकड़े गए। अब इसमें हमारा सेंटेंस है वे पकड़े गए, वे पकड़े गए, क्या पकड़े गए, कौन पकड़े गए, कोई पर्सन पकड़े गए, कोई चीज पकड़ी गई, क्या सेंस निकल रहा है। अब इसमें लिखा दे कॉट द थीफ, उन्होंने चोर को पकड़ लिया है। हमारा ऑब्जेक्ट क्या हो गया, थीफ। तो इसमें हमारा कंप्लीट सेंस निकल रहा है कि उन्होंने चोर को पकड़ लिया है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये हमारा जो ट्रांजिटिव वर्ब होता है, सकर्मक जो क्रिया होती है, उसमें ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है। अगर ऑब्जेक्ट नहीं है तो वो हमारा सेंटेंस जो है वो कंप्लीट सेंस नहीं निकालेगा। उसी का अपोजिट हमारा होता है इनट्रांजिटिव वर्ब, यानी कि अकर्मक क्रिया, जिसमें हमारा अगर कर्म नहीं भी होगा, ऑब्जेक्ट नहीं भी होगा, फिर भी हमारा काम चल जाएगा। जैसे दे जम्प्ड, वे कूदे, सीधी सी बात है, वे कूदे। हमारे इसमें सिंपल सेंस क्या बन गया, वे कूदे। ये हमारा इसमें हमारे ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है, फिर भी हमारे क्या हो गया, सेंटेंस हमारा कंप्लीट हुआ, वे कूदे। दूसरा अगर एग्जांपल लें, thief ran from the police. दूसरा एग्जांपल हमारा thief ran from the police, चोर जो है वो पुलिस से भाग गया है, इसमें हमारे ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं पड़ी है, ठीक। तो ये था हमारा दोनों VERB, हेल्पिंग VERB और एक्शन या फिर मेन VERB. हमने छोटे इंजन के बारे में पढ़ा और बड़े इंजन के बारे में पढ़ा, ठीक है। यहां तक तो बात समझ में आ रही थी, वर्ब की हमें जरूरत पड़ी। अब हमें ये दिक्कत हो रही थी कि जो वर्ब, जो क्रिया हो रही है, सब तो हमें पता चल गया, हेल्पिंग वर्ब पता चल गया, हमें मेन वर्ब पता चल गया, लेकिन जब ये हमने देखा कि वर्ब जो हो रहा है, क्रिया हो रही है, उसका समय का पता नहीं चल रहा है, यानी कि जो कार्य हो रहा था वो किस समय हो रहा था, ठीक है, उसका हमें कैसे पता लगाए। तो इसलिए हमने टेंस का इजाद किया, समय का इजाद किया, present, past, perfect, present tense और परफेक्ट टेंस जो उसमें आता है, उसके बाद पास्ट टेंस, फ्यूचर टेंस। तो तीन टेंस होते हैं, उसके अलग-अलग भाग होते हैं। हमने टाइम को अलग-अलग भागों में डिनोट किया, तो उसमें हमारा वर्ब जो है डिफाइन हुआ, ठीक है, समय का हमें ज्ञात हुआ। अब हम अगली स्लाइड में देखेंगे इसके आगे की कहानी।
उसके बाद हमारा है फिनिट वर्ब और नॉन फाइनाइट वर्ब, ठीक है। जिसे नाम है फिनिट वर्ब यानी कि सीमित क्रिया, ऐसी क्रिया जिन पर टेंस के रूल लागू होते हैं। क्या कहा मैंने? ऐसी क्रियाएं जिन पर टेंस के सारे रूल्स लागू होते हैं वो क्या कहलाती है? हमारी फाइनाइट वर्ब कहलाती है, फिनिट वर्ब कहलाती हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर लिखा ही स्पोक टू मी, अब देख के हमें क्या लग रहा है, ही स्पोक, स्पोक हमारा क्या है? वर्ब की सेकंड फॉर्म, यानी कि स्पीक की सेकंड फॉर्म है spoke. He spoke to me, he spoke, ये हमारा क्या है? पास्ट एंड डेफिनेट टेंस में है, ठीक है। दूसरा हमारा है a boy's best friend is his mother, ये हमारा क्या है? ये हमारा सिंपल प्रेजेंट में है, ठीक है, प्रेजेंट एंड डेफिनेट टेंस में है, ठीक। दूसरा हमारा है दे रॉब द बैंक, फिर से हमारा ये रॉब, रॉब मतलब होता है चोरी करना, ठीक है, रॉब्ड ये हमारा सेकंड फॉर्म है, ठीक है। दे रॉब द बैंक, ये भी हमारा क्या है? पास्ट एंड डेफिनेट टेंस में है, ठीक। अब हमारा इसका नॉन फाइनाइट वर्ब जो हमारा है ये इनफाइनाइट, जीरंड, पार्टिसिपल, ये हम अगले स्लाइड में देखते हैं। हमारी वर्ब की तीन फॉर्म, तीन फॉर्म लोग जानते हैं generally, first form, second form, third form, ठीक है। अब हमारा जो हमने देखा था पार्टिसिपल और जीरंड और इनफिनिट, अब उसमें हम देखते हैं हमारा जैसे अगर हमें किसी सेंटेंस में दो मेन वर्ब अगर हमें यूज करनी है, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है आई वांट टू स्टडी, ठीक है, शी वांट्स टू गो, यहाँ पर हमारे दो बड़े इंजन एक साथ आने की दो बड़ी मेन वर्ब आ रही है, तो अगर हमें दो मेन वर्ब एक साथ अगर यूज करने की सेंटेंस में तो हमें ये टू का प्रयोग करना होगा, यानी कि यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म में प्लस टू, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल और <clears throat> यहाँ पर अगर मैं लिख दूं he wants to play football, ठीक है, अगर मैं इसको टू हटा दूं, ठीक है, ही वांट्स, ही हमारा सब्जेक्ट हो गया, वांट्स हमारा क्या है, वांट्स हमारा क्या है, क्रिया है, वांट, ठीक है, प्ले भी हमारा क्रिया है, ये दोनों हमारे क्या है, एक्शन को दर्शा रहे हैं, ठीक है, अवस्था को नहीं दर्शा रहे हैं, ये एक्शन को दर्शा रहे हैं, यानी कि हमारे ये क्या है, मेन वर्ब, यानी कि बड़े इंजन है, ये भी हमारा एमवी है, ये भी हमारा एमवी है, ठीक है। अब ये सेंटेंस अगर हमें बनाना है, दोनों मेन वर्ब अगर मेन सेंटेंस में आ रहे हैं, तो जो दूसरी वाली हमारी मेन वर्ब होती है उसमें हम टू का प्रयोग करते हैं, ठीक है, यहाँ पर हमारा हो जाएगा टू। अब ये हमारा सेंटेंस सही हो गया। वैसे हमारा ये वाला भी है she wants to go, go भी हमारा है, वो भी मेन वर्ब है, वांट भी क्या है, ये भी हमारा मेन वर्ब है, हमने यहाँ प्रयोग किया टू गो, ठीक है। वैसे ही I want to study, same वही बात, वांट हमारा क्या है, ये भी हमारा मेन वर्ब है, स्टडी भी हमारा मेन वर्ब है, हमने इसका भी लगाया तो टू बन गया, टू स्टडी, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आई। उसके बाद सेकंड फॉर्म में हम जनरली ईडी का प्रयोग करते हैं बनाने के लिए। हमारा समझने जो बात है ये हमारी ये है थर्ड फॉर्म, ठीक है, पार्टिसिपल, जिसको हम पास्ट पार्टिसिपल भी कहते हैं। यहाँ पर पास्ट पार्टिसिपल, ठीक है। अब जब सेंटेंस में वर्ब जो है एज ए एडजेक्टिव काम करे, ठीक है, तब कैसे वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज होती है। जैसे हमारा ब्रोकन विंडो, जैसे ब्रेक का हमारा थर्ड फॉर्म क्या है, ब्रोकन, ब्रेक ब्रोक ब्रोकन। तो ब्रोकन विंडो, विंडो कैसी है, टूटी हुई है हमारी। ये किसकी विशेषता बता रहा है, विंडो की विशेषता बता रहा है कि विंडो हमारी क्या है, टूटी हुई है, तो ब्रोकन विंडो। दूसरा हमारा है डोर, पेंटेड डोर, यानी कि जो दरवाजा है वो कैसा है, पेंट किया हुआ है। दरवाजे को हमने क्या किया है, पेंट, पेंट किया हुआ है, पेंट हो चुका है उसमें, ठीक है। वैसे ही डिस्ट्रॉयड ब्रिज, यानी कि नष्ट हुआ ब्रिज, जो ब्रिज है हमारा वो ऑलरेडी डिस्ट्रॉय हो चुका है, ठीक है, अभी हो नहीं रहा है या फिर हुआ नहीं है, वो पहले से ही डिस्ट्रॉय हो चुका है। तो ये हमारा हो गया थर्ड फॉर्म वर्ब की, जिसमें वर्ब जो हमारा जो एडजेक्टिव तरह काम करता है और ये हमारा क्या है, पास्ट पार्टिसिपल कहलाता है। अब एक और हमारा आता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ना, ठीक है। तो यहाँ हमारा जो पास्ट पार्टिसिपल था यही हमारा क्या हो जाता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल। वर्ब या फिर नाउन है, प्रेजेंट पार्टिसिपल में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी प्रयोग करते हैं, ठीक है। यहाँ पर प्रेजेंट पार्टिसिपल, ठीक है, ये है हमारा वर्ब और नाउन। जैसे स्विमिंग इज गुड, स्विम, इसमें आईएनजी फॉर्म ने जोड़ी, ये हमारा क्या बन गया, प्रेजेंट पार्टिसिपल या फिर, अ, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म की आईएनजी फॉर्म। उसके बाद I like watching TV, watch हमारा क्या है, क्रिया है, इसमें हमने आईएनजी फॉर्म जोड़ दी, हमारा क्या बन गया, प्रेजेंट पार्टिसिपल। इसमें एक चीज और ध्यान देनी, जो हमारा जीरंड होता है, जीरंड बस इतनी बात रखने की है कि वो भी हमारे जैसे यहाँ वर्ब है और नाउन, दोनों में हमारा अगर वर्ब में हमारे आईएनजी फॉर्म जुड़ता है तो वो भी हमारा जीरंड ही कहलाता है। मुख्यतः जो जीरंड होता है वो केवल और केवल नाउन में प्रयोग होगा, यानी कि नाउन के बाद जो वर्ब आएगा उसमें आईएनजी फॉर्म होनी ही होनी चाहिए, तभी वो हमारा जीरंड कहलाएगा, ठीक है साथियों। तो ये थी हमारी वर्ब की पूरी कहानी। अ, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। कोई चीज़ अगर आपको किसी चीज़ में अगर डाउट हो तो आप उसको कमेंट करिए कि यहाँ सर मुझे समझ में नहीं आया, उसको मैं दोबारा प्रयास करूँगा। और इसके आगे जो हमारी क्लास होगी वो हम देखेंगे। हमारा एक, अ, टेलीग्राम चैनल भी है PARINAM ACADEMY के नाम से, PARINAM ACADEMY एक हमारा चैनल है, इसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिए जितनी जल्दी से हो सके, क्योंकि जो भी यहाँ पढ़ाया जाता है या फिर जो भी अन्य टीचर इसमें पढ़ाते हैं उसके सारे हैंड रिटन नोट आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराए जाएंगे, जिससे आपको पढ़ाई आपकी जो है और बेहतर हो सकेगी। दूसरा हमारा एक इंस्टा पे पेज है, जैसे कोई भी अपडेट अगर हमारे चैनल से आती है तो इंस्टा पे आपको मिलेगा वो। इंस्टा हैंडल भी हमारा इसी नाम से है, PARINAM ACADEMY के नाम से। इस पे भी आप लोग जुड़ जाइए, फॉलो कर लीजिए। अब मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।